A very good evening friends, BYJU'S के government exams prep channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। A very warm welcome to today's daily current affairs segment. एक ऐसा सेगमेंट जहां हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे वो सभी ताजा खबरें और आवश्यक इवेंट्स जिनका आपके आने वाली सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स में जैसे कि SSC, डीपीसी, बैंकिंग और अन्य गवर्नमेंट एग्जाम्स में बेहद इंपॉर्टेंट योगदान है। क्योंकि इस प्रकार के न्यूज इवेंट्स सभी एग्जाम्स में भारी मात्रा में पूछे जाते हैं, तो हम आज के इस सेगमेंट में आपसे शेयर करेंगे सभी राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, वित्त संबंधित, खेल संबंधित और अन्य समाचार, which will be followed by a couple of practice questions. तो आप अवश्य ही आज के सभी न्यूज इवेंट्स को ध्यान से समझते हुए इन प्रैक्टिस क्वेश्चंस के उत्तर करने का प्रयास जरूर कीजिए और इनके उत्तर हमारे साथ कमेंट सेक्शन में निरंतर शेयर कीजिए। तो आइए दोस्तों, अब शुरू करते हैं 12th मई अर्थात आज के दिनांक के सभी इंपॉर्टेंट daily current affairs की। सबसे पहले चर्चा हम करेंगे नेशनल अफेयर्स की अर्थात राष्ट्रीय मामलों की। और यहां सबसे पहली खबर है कि किस प्रकार Assam has got its first woman finance minister, अर्थात असम राज्य में पहली बार एक महिला वित्त मंत्री चुनी गई हैं। The newly sworn in chief minister Himanta Biswa Sarma has named a woman legislature as the finance minister of the state. और क्या नाम है असम की नई महिला फाइनेंस मिनिस्टर का? तो इनका नाम है अजंता नियोंग। ये नाम आप अवश्य याद रखिए क्योंकि ये एक बेहद महत्वपूर्ण फैक्ट है। और ये भी याद रखिए कि यह पहले 5 बार एमएलए रह चुकी हैं from the Golaghat district in Assam. इनको फाइनेंस मिनिस्ट्री का चार्ज दिया गया after she recently won the assembly elections by a heavy margin. इनकी जीत हुई तकरीबन 9036 मतों से। जोलाघाट सीट से ये विजयी हुई थी और इस सीट से ये लगातार जीतती आ रही हैं right since 2001, and now she also holds the record for longest serving woman MLA from the state. तो यहां जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, दो फैक्ट्स आपके लिए बेहद आवश्यक हैं एग्जाम्स के दृष्टिकोण से। एक तो ये कि अजंता नियोंग जो कि असम की पहली वुमन फाइनेंस मिनिस्टर चुनी गई हैं, और दूसरा ये कि she has also made a record for being the longest serving woman MLA from the state. She is a law graduate from Guwahati University, अर्थात असम से इन्होंने अपना कानून में स्नातक प्राप्त किया था और इसके पश्चात ये तरुण गोगोई की सरकार में पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट संभालती थी। उसके पश्चात इन्होंने कांग्रेस से बीजेपी ज्वाइन कर ली थी इन दिसंबर 2020। इनके पति नागेन नियोंग की हत्या उल्फा द्वारा कर दी गई थी 1996 में और इसी के पश्चात लेट तरुण गोगोई ने इन्हें पॉलिटिक्स में इंट्रोड्यूस किया था। विद दिस अब चल के देखते हैं अगला राष्ट्रीय मामला कौन सा है। तो यह है कि किस प्रकार भारत में जो उपस्थित कोविड 19 स्ट्रेन है, अर्थात इंडिया में जो इस समय कोरोना वायरस का स्ट्रेन पाया जा रहा है, ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार एक बेहद चिंताजनक स्ट्रेन है क्योंकि ये बेहद खतरनाक है। And WHO has said that COVID-19 variant जो कि भारत में स्प्रेड कर रहा है तेजी से, एक ऐसे समय में when India is experiencing an explosive outbreak, जो कि सेकेंड वेव के अंतर्गत अब तक सबसे खतरनाक राष्ट्रीय स्तर पे वायरस का अटैक माना जा रहा है, तो ये particular COVID 19 strain has been a cause of concern according to the WHO. United Nations की हेल्थ एजेंसी ने यह भी कहा है कि ये पर्टिकुलर स्ट्रेन जिसका नाम है B one six one seven variant of COVID 19 सबसे पहले भारत में पाया गया था पिछले वर्ष अक्टूबर में, अर्थात 2020 अक्टूबर में इसे भारत में देखा गया। और इसकी सबसे ज्यादा खास बात यह है कि यह बहुत ही जल्दी ट्रांसमिट हो रहा है बिटवीन कम्युनिटीज एंड पीपल, और इसके अंदर रेजिस्टेंस भी देखी गई है towards various protective vaccine against corona virus. WHO ने बुधवार को इस वेरिएंट को सो कॉल्ड इंडियन वेरिएंट का नाम दिया और यह भी कहा है कि अब तक तकरीबन 44 कंट्रीज में ये वायरस का स्ट्रेन पाया जा चुका है, अर्थात ना कि सिर्फ इंडिया में बल्कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे इसका स्प्रेड अब चिंताजनक रूप से बढ़ रहा है। इंडिया ने एक रिकॉर्ड नंबर ऑफ लोगों की मृत्यु देखी है ड्यू टू कोरोना वायरस पिछले 24 घंटों में, और अब तक total deaths that have occurred due to COVID 19 have increased by 4205। कहने का तात्पर्य यह है कि इंडिया के ओवरऑल नंबर ऑफ केसेस अब तक 23 मिलियन से सर्ज कर चुके हैं as per the Indian health ministry, जो कि इंडीड एक बेहद चिंताजनक विषय बन गया है। विद दिस अब चल के देखते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मामले अर्थात इंटरनेशनल अफेयर्स में कौन सी खबरें आज हमारे साथ हैं। सबसे पहले यहां खबर है कि किस प्रकार स्पेस एक्स, जो कि इलॉन मस्क के द्वारा ओन्ड कंपनी है, वो बिल्कुल तैयार है अपना DOGE one mission launch करने के लिए टू द मून। इस मिशन की खासियत दोस्तों ये है कि इसे पूरी तरह से क्रिप्टो करेंसी के द्वारा फाइनेंस अर्थात पे किया जा रहा है। Now, Elon Musk owned SpaceX is all set to launch this mission to the moon. And it is the first ever commercial lunar payload paid entirely in cryptocurrency, जिसका नाम है डॉजकॉइन।
अब यहां प्रश्न ये उठता है कि आखिर क्रिप्टो करेंसी क्या है जो आजकल इतना ज्यादा चर्चित हो गया है। तो crypto currency is a type of digital currency that generally exists only electronically. इसके लिए किसी इंटरमीडियरी जैसे कि बैंक का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ती है और इसीलिए आजकल ये इतना ज्यादा लोकप्रिय हो रहा है। अब अगर बात करें इस स्पेसएक्स की मिशन की, तो ये जो सैटेलाइट है आपकी DOGE-1, इसका शेड्यूल लॉन्चिंग है फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2022 में, यानी अगले वर्ष में, और इसको लॉन्च किया जाएगा फैल्कॉन 9 रॉकेट के द्वारा। The Dogecoin funded mission is led by Canadian company Geometric Energy Corporation अर्थात GEC. Under this mission, SpaceX carry करेगा तकरीबन 40 kilogram cube satellite dubbed as DOGE-1 as a ride share on a Falcon 9 rocket. तो ये दोनों नाम यहां आप अवश्य याद रखिए, DOGE-1 मिशन का भी और इस बात का भी कि किस प्रकार ये Falcon 9 रॉकेट के द्वारा प्रक्षेपित किया जाएगा। The payload will obtain lunar spatial intelligence, अर्थात इसको जो इंफॉर्मेशन और नॉलेज प्राप्त होगी वो उन सेंसर्स और कैमरास से होगी जो कि ऑन बोर्ड होंगे इस मिशन में। These will be equipped with highly integrated communication and computational systems. This launch will make DOEG the first crypto in space as well as the first meme in space. अर्थात ये पहला इंटरनेट मेम भी होगा और पहला क्रिप्टो इन स्पेस भी होगा। और इसके साथ थोड़ी सी चर्चा स्पेस एक्स पे भी कर लेते हैं क्योंकि एक बहुत ही ज्यादा खबरों में आने वाली कंपनी है ये अभी। तो स्पेस एक्स का फुल फॉर्म है स्पेस एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजीज कॉर्पोरेशन। ये एक अमेरिकी एरोस्पेस मैन्युफैक्चरर और स्पेस ट्रांसपोर्टेशन सर्विस कंपनी है जिसके फाउंडर है एलोन मस्क। इसकी स्थापना हुई थी 6 मई 2002 में। और अगर बात करें हेडक्वार्टर अर्थात कहां इसके मुख्यालय स्थित हैं, तो ये है हॉथोर्न कैलिफोर्निया में, which is in United States of America. With this अब जल्दी से चल के देखते हैं अगली खबर आज की अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। तो ये फिर से एक बार कोविड 19 से संबंधित है और ये है कि किस प्रकार कोरोना 19 के केसेस दुगनी तेजी से बढ़ गए हैं in the world's most vaccinated nation. अर्थात ये बहुत ही आश्चर्यजनक बात है कि किस प्रकार सेशल्स, जो कि अब तक विश्व का सबसे ज्यादा वैक्सीनेटेड देश माना गया है, उसमें भी कोरोना वायरस के केसेस एक डबल रेट से बढ़ते नजर आए हैं इस हफ्ते। Most of the population of Seychelles has been vaccinated and still the number of cases have been doubling from May 7th. तो माना यह गया है कि किसी ना किसी कारण इनोक्यूलेशन अर्थात वैक्सीनेशन पूरी तरह से कोरोना को खत्म करने में यहां सक्षम नहीं हो रहा है।
वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी इस बात पे चिंता प्रकट करी और उसने कहा कि ये जो वैक्सीन फेलियर है इसको पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता without a detailed assessment, and WHO has already started working on evaluating the situation. Kate O'Brien, the director of WHO's Department of Immunization, Vaccine and Biologicals, इन्होंने मंडे को एक प्रेस ब्रीफिंग में यह बात बताई कि WHO पूरी तरह से डायरेक्ट कम्युनिकेशन बनाए हुए है सेशल्स के साथ और एक डिटेल असेसमेंट अर्थात डिटेल अध्ययन किया जा रहा है जो कि अलग-अलग फैक्टर्स को स्टडी करेगा कि आखिर क्या विशेषता थी इस पर्टिकुलर स्ट्रेन में जो सेशल्स में फैला और जो इम्यूनाइजेशन के बावजूद भी लोगों को इन्फेक्ट करता गया। और यह भी देखा जाएगा कि आखिर इन केसेस की सिवियरिटी कितनी है, अर्थात क्या ये माइल्ड या मॉडरेट केसेस हैं कोरोना के या फिर they are all very very high risk cases. Seychelles में सिनोफार्म शॉट्स लोगों को दिए जा रहे हैं। तकरीबन 57% पॉपुलेशन जो कि पूरी तरह से वैक्सीनेटेड है उन्हें दिए जाएंगे सिनोफार्म शॉट्स और जो बाकी लोग हैं इन्हें दिए जाएंगे कोविडशील्ड शॉट्स। कोविशील्ड वो वैक्सीन है जो कि भारत में बनी है under a licence from AstraZeneca PLC. और अब आइए देखते हैं सेशल्स आखिर क्या है, यानी कि किस प्रकार का देश है ये। तो आप जरूर याद रखिए इससे जुड़े कुछ फैक्ट्स, जैसे कि सेशल्स एक आर्कीपेलेगिक आइलैंड है। आर्कीपेलागो से अर्थ होता है एक ऐसा आइलैंड जो कि तमाम छोटे-छोटे द्वीपों से मिलके बना हो। तो ये जो तमाम छोटे-छोटे द्वीपों का समूह आइलैंड है ये इंडियन ओशन में स्थित है और eastern edge of Somalian sea में आता है, जैसा कि आप इस चित्र में भी देख सकते हैं। इसमें तकरीबन 115 द्वीप हैं। और अगर बात करें इसकी राजधानी और सबसे बड़ी सिटी की तो ये है विक्टोरिया, जिसका नाम आप जरूर याद रखिए। और करेंसी सेशल्स की है सेशेलोइस रुपी। विद दिस आइए अब चल के देखते हैं अगला फैक्ट अंतर्राष्ट्रीय मामलों का। तो ये है एक ऐसी खबर जो पूरी तरह से सुर्खियों में है कि किस प्रकार हमास के रॉकेट्स ने टारगेट किया तेल अवीव को आफ्टर इजरायली स्ट्राइक्स ने गाजा टावर में एक्सप्लोजन किया था। पैलेस्टीनियन मिलिटेंट्स ने कई रॉकेट्स फायर किए हैं इजराइल के इकोनॉमिक सेंटर पे जो कि तेल अवीव में है। ट्यूसडे को यह हमला किया गया पैलेस्टीन द्वारा और हमले का कारण यह बताया गया कि क्योंकि इजराइल ने गाजा में स्ट्राइक करके टावर ब्लॉक को डिस्ट्रॉय किया तो इसी के रिटेलिएशन में पैलेस्टीन के मिलिटेंट्स द्वारा इजराइल पे अर्थात तेल अवीव पे यह अटैक किया गया है।
दोनों देशों के बीच जो कि कट्टर दुश्मन देश हैं, कई सालों के बाद इस प्रकार की हैवी, इस प्रकार की भारी गोलाबारी देखने को मिली। The UN envoy for Middle East Peace, जिनका नाम है टोर वेन्सलैंड, उन्होंने वार्निंग दी है कि जिस प्रकार से परिस्थितियां विपरीत हो रही है दोनों देशों के बीच, both Israel and Hamas are almost on the verge of a full-blown war. Israeli Prime Minister ने एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है in the centre city of Lod, जो कि एयरपोर्ट के नजदीक है, एयरपोर्ट के बॉर्डर में है, ये कहते हुए कि एक भारी पैमाने पे राइट्स इरप्ट हो रहे हैं between and among the Arab residents. तो विद दिस अब चल के देखते हैं कि आखिर कौन सी विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व आज खबरों में हैं। यहां सबसे पहला नाम आज है पद्म कुमार एम नायर का, because he has been appointed as the CEO of National Asset Reconstruction Company. Padma Kumar M Nair को नियुक्त किया गया है as the CEO of the proposed, यानी कि जो बनने वाली है नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का। इसके पहले तक पद्म कुमार काम करते थे as the chief general manager of stressed assets resolution group at the State Bank of India. The National Asset Reconstruction Company Limited एक प्रपोज्ड बैड बैंक है जिसका उद्देश्य है to take over stressed assets of lenders, and it was announced by the Finance Minister Nirmala Sitharaman in the budget of 2021-22 to consolidate and take over existing stressed assets of lenders and to undertake their resolution. तो इस उद्देश्य के साथ ये बैंक बनने वाला है। बैड बैंक का तात्पर्य क्या है? तो बैड बैंक का मतलब है एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो कि पूरी तरह से बैड एसेट्स को ले लेता है, अब्सॉर्ब कर लेता है, और the National Asset Reconstruction Company अर्थात NARCL will pay up to 15% of the agreed value of loans in cash, और जो बचा हुआ 85% का राशि धन है वो दिया जाएगा in the form of government guaranteed security receipts. With this अब देखते हैं कौन दूसरे व्यक्तित्व आज खबरों में हैं। तो ये है former US senator Bill Nelson, क्योंकि इनको स्वेयर करवाया गया है as the 14th administrator of NASA. NASA जो कि यूएस की National Aeronautics and Space Administration agency है, उसके 14वें एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में बिल नेल्सन को शपथ दिलाई गई है। 78 ओल्ड वर्षीय मिस्टर बिल नेल्सन को ओथ दिलाई गई थी US vice president Kamala Harris के द्वारा। He has replaced James Frederick ब्राइडेनस्टाइन, जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया था जनवरी 2021 में। तो इनका नाम आप अवश्य याद रखिए। विद दिस अब चल के देखते हैं कि बुक्स एंड अवार्ड सेगमेंट में आज कौन और कौन सी खबरें हमारे सामने हैं। तो यहां नाम आता है मिस्टर अनुपम खेर का, जो कि भारत के प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता हैं। तो इन्होंने जीता है best actor award at the New York City International Film Festival. Veteran actor Anupam Kher has won the Best Actor Award at the New York City International Film Festival 2021. किस लिए? अपने उत्कृष्ट परफॉर्मेंस के लिए in the short film known as Happy Birthday. इस फिल्म को डायरेक्ट किया गया था प्रसाद कदम के द्वारा और एफएनपी मीडिया के द्वारा इसका प्रोडक्शन हुआ था। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये पिक्चर प्राप्तकर्ता बनी है of the best short film award at this film festival, यानी कि इस पिक्चर को दो अवार्ड मिले हैं और इसी कारण अनुपम खेर भी इस समय सुर्खियों में है। तो ये दोनों ही नाम आप जरूर याद रखिए। और अब चल के देखते हैं कि banking and finance related news में कौन सी खबर हम आपके लिए लेके आए हैं। तो यहाँ खबर है कि किस प्रकार HDFC बैंक ने पार्टनरशिप करी है कॉमन सर्विसेज सेंटर्स CSCs के साथ to launch chatbot Eva. The HDFC Bank has launched an artificial intelligence chatbot जिसका नाम है ईवा। किसके साथ पार्टनरशिप में? CSC के साथ पार्टनरशिप में। क्या उद्देश्य है इसका? उद्देश्य है कि the chatbot Eva will work on the digital seva portal of CSC to educate and support village level entrepreneurs about the bank products and services in quick and easy manner before providing those banking services to rural customers in their catchment areas. अर्थात पूर्ण रूप से ग्रामीण ग्राहकों को बैंकिंग की सेवाएं उपलब्ध कराने से पहले उनको जागरूकता देना और डिजिटल बैंकिंग के ऊपर पूरी तरह से उनको अवगत कराना इस मिशन का उद्देश्य है। The Eva chatbot will help to improve the business of VLEs by enabling them to learn about account opening, loan-led generation and product details. This new initiative will bridge the gap between India and Bharat. अर्थात इस इनिशिएटिव का सबसे मुख्य उद्देश्य है डिजिटल इंडिया के बीच और ग्रामीण भारत के बीच जो गैप है, जो दूरी है, उसको खत्म करना। On the one hand, urban India has quick access to learn and adapt to the digital world, परंतु जब बात ग्रामीण भारत की होती है तो हम सभी जानते हैं कि किस प्रकार low internet penetration, less speed और इंटरप्शंस के कारण यहाँ पे कई चैलेंजेस लोगों को फेस करने पड़ते हैं। तो इसी को खत्म करना उद्देश्य है HDFC बैंक के इस इनिशिएटिव का। तो अब चल के देखते हैं कौन सी खबरें हैं स्पोर्ट्स सेगमेंट में आज हमारे साथ, अर्थात खेल समाचारों में। तो यहाँ आप याद रखिए कि Indian table tennis legend Venugopal Chandrasekhar has passed away, अर्थात veteran table tennis player and coach from India Venugopal Chandrasekhar का निधन हो गया है चेन्नई में। इन्हें पॉपुलरली चंद्र के नाम से बुलाया जाता था and he has passed away at the age of 63। यह भारत के सबसे ज्यादा जाने माने और लोकप्रिय टेबल टेनिस स्टार रह चुके हैं एंड तीन बार इन्होंने नेशनल चैंपियनशिप्स जीती हैं, सेमीफाइनलिस्ट रह चुके थे कॉमनवेल्थ गेम्स में और इसी कारण भारत के one of the most prestigious खेल पुरस्कार अर्जुन अवार्ड से भी ये सम्मानित हो चुके थे। He had set up his own coaching center and training academy जिसका नाम था S D A T Medimix Chandra T T coaching centre, जहां इन्होंने भारत के कई जाने माने टेबल टेनिस प्लेयर्स जैसे कि जी साथियान, आर एस राजा और वी श्रीनिवासन को भी प्रशिक्षण दिया था। तो इनका नाम और किस खेल से संबंधित हैं ये आपको याद रखना बेहद आवश्यक है। विद दिस थोड़ी सी जानकारी इस पे भी ले लेते हैं कि आखिर table tennis federation of India क्या होता है। तो क्योंकि बात हमने करी है टेबल टेनिस गेम की, तो The governing body of table tennis in India is known as TTFI, अर्थात Table Tennis Federation of India. इसकी स्थापना, इसका संगठन करा गया था 1926 में, 1926 में। और अगर बात करें कि कौन है इसके प्रेसिडेंट अभी, तो इसके प्रेसिडेंट हैं दुष्यंत चौटाला, जिनका इलेक्शन इस पद पे हुआ था 30 जनवरी 2017 में। And with this he had become the youngest president in the history of TTFI। और अब इसके साथ चल के देखते हैं आज कौन सा खास दिन है। तो आप याद रखिए कि आज अर्थात 12th मई को होता है इंटरनेशनल नर्सेज डे। ये हर वर्ष मनाया जाता है 12 मई को to celebrate and to honour the contributions and hard work of nursing staff all over the world. The theme of 2021 अर्थात वर्तमान वर्ष में इंटरनेशनल नर्सेज डे की थीम है a voice to lead a vision for future health care, यानी कि किस प्रकार नर्सेज एक हेल्दी फ्यूचर को इनेबल कराती हैं और किस प्रकार इनका योगदान सोसाइटी के लिए बिल्कुल उल्लेखनीय होता है। आज का दिन इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेस के द्वारा क्रिएट किया गया था और पहली बार मनाया गया था जनवरी 1974 में। इस दिन को मनाने की जो खास वजह है वो यह है कि आज ही के दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है नर्सिंग पायनियर फ्लोरेंस नाइटिंगेल की, जिन्हें नर्सिंग का संस्थापक भी माना जाता है, क्योंकि इनका जन्म आज ही के दिन हुआ था 1820 में। यह एक ब्रिटिश की फेमस नर्स थी, स्टैटिस्टिशियन भी थी जिनको की टाइटल दिया गया था लेडी विद द लैम्प। इन्होंने क्रीमियन वॉर में घायल सैनिकों की बेहद सेवा करी थी कॉन्स्टेंटिनोपल में और यह दर्शाया था कि किस प्रकार मिलिट्री अस्पतालों में सैनिकों की रहने की कंडीशंस बेहद खराब हैं, उनके पास पुअर न्यूट्रिशन है और अनहाइजीनिक स्थितियों की वजह से ज्यादा सैनिक मारे जाते हैं, ना कि युद्ध में घायल होने के कारण। इनके द्वारा बनाए गए रोज डायग्राम भी बेहद प्रसिद्ध हुए थे, जिसमें इन्होंने रिलेशनशिप दर्शाया था between poor hospital conditions and the death of the war soldiers. तो इन्हीं के जन्म दिवस को मनाने के लिए आज का दिन मनाया गया है। और यहाँ यह भी याद रखिएगा दोस्तों कि वर्ष 2020 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डेजिग्नेट किया था as the year of nurse and midwife to celebrate 200th birth anniversary of Florence Nightingale. और अब इसके साथ चल के देखते हैं दोस्तों हम कि कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आज हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो यह हम आपके लिए आज लेके आए हैं कि कहां-कहां विश्व में स्थित हैं इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर्स, अर्थात इनके मुख्यालय। तो सबसे पहले अगर आप यहां देखें तो हम बात करेंगे ओलंपिक कमेटी की। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की अगर चर्चा करी जाए तो इसके हेडक्वार्टर्स लुसाने में स्थित हैं, जो कि स्विट्जरलैंड देश में आता है। क्योंकि अक्सर इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स एजेंसीज और इनके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं, इस पे आधारित सवाल आप देखेंगे गवर्नमेंट एग्जाम्स में बहुत पूछे जाते हैं। तो इसीलिए आप याद रखिए इन सभी एजेंसीज के हेडक्वार्टर्स का नाम। और अगला जो हमारे सामने है वो है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, ये स्थित है कनाडा में इन मॉन्ट्रियल। इसी के साथ अगला है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के मुख्यालय कहां स्थित है? ये है मलेशिया देश की राजधानी कुआलालंपुर में स्थित। इसी के साथ ये भी याद रखिए कि अगर बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन कुआलालंपुर में है तो फिर भारत में जो गवर्निंग एजेंसी है बैडमिंटन की वो है बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया, जिसे कि हम अक्सर BAI भी कहते हैं, और इसके मुख्यालय दिल्ली में स्थित हैं। अगली है इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन, इसके भी मुख्यालय है स्थित लोसान में, जो कि स्विट्जरलैंड देश में स्थित है। और अगर बात करें जूडो गेम की तो इंटरनेशनल जूडो फेडरेशन हंगरी में स्थित है, हंगरी देश की राजधानी बुडापेस्ट में स्थित है। और अगर बात करें वर्ल्ड एथलेटिक्स की तो ये है स्थित मोनाको रिपब्लिक में। मोनाको रिपब्लिक जिसे कि कहा जाता है अक्सर प्रिंसिपैलिटी ऑफ मोनाको, एक सोवरन सिटी स्टेट है जो कि वेस्टर्न यूरोप में स्थित है। यह वेटिकन सिटी के बाद विश्व की दूसरी सबसे छोटी सोवरन स्टेट है। और अब देखते हैं कुछ बचे हुए हमारे स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट्स के ऊपर। तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की अगर बात करें तो ये भी लुसान में स्थित है, स्विट्जरलैंड में।
और इंडियन हॉकी फेडरेशन इसकी एक ब्रांच है जिसकी स्थापना 1925 में हुई थी। अगर बात करें इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की तो ये हम जानते ही हैं कि ये दुबई में स्थित है इन यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। और इसी के साथ द इंटरनेशनल चेस फेडरेशन, जिसे कि वर्ल्ड चेस फेडरेशन भी कहा जाता है और अक्सर एफ आई डी ई भी कहा जाता है, तो आप इसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि इसको तीनों नाम से बुलाया जाता है। इसके भी मुख्यालय स्विट्जरलैंड में लुसाने में स्थित है। इसी के साथ अगर हम बात करें फीना की, एफ आई एन ए जिसे हम बुलाते हैं, तो फीना का अर्थ होता है इंटरनेशनल स्विमिंग फेडरेशन। इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1908 में। और अगर बात करें इसके मुख्यालय की तो ये भी स्विट्जरलैंड देश में लुसाने में स्थित है। लास्ट हमारे पास है international federation of association football FIFA, जो कि बेहद प्रसिद्ध नाम है, चर्चित नाम है। तो इसके मुख्यालय है स्विट्जरलैंड में स्थित, परंतु जूरिक शहर में। तो अब इन सभी फैक्ट्स के साथ चलिए आके देखते हैं कौन से क्वेश्चंस आज हमारे साथ हैं। The very first question is, who has been appointed as the first woman finance minister of Assam? अर्थात किसे असम की पहली महिला वित्त मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, A Himanta Biswa Sarma, B Ajanta Nag, C Syeda Anwar Taimur या D Leema Devi. The next question is, WHO has warned against major threat from which rapidly spreading strain of coronavirus? अर्थात हाल ही में WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोरोना वायरस के किस स्ट्रेन के बारे में खतरा प्रकट किया है, चेतावनी दी है कि ये तेजी से प्रसार हो रहा है विश्व भर में। ऑप्शंस हैं A B one six one seven, B B one six four four, C C one six one nine या D C O one six. With this third question है, which mission to the moon is being launched by SpaceX? अर्थात कौन सी मिशन स्पेसएक्स के द्वारा मून में भेजी जा रही है? ऑप्शंस हैं A Falcon Heavy, B D O G E one, C New Glenn या डी स्टारशिप। फोर्थ क्वेश्चन है, who is the founder of Space Exploration Technologies Corporation, अर्थात स्पेसएक्स? ऑप्शंस में आपके सामने कुछ नाम हैं जैसे कि Jeff Bezos, B Elon Musk, C Bill Gates या D Mark Zuckerberg. The fifth question is, what is the capital and the largest city of Seychelles? अर्थात सेशल्स देश का सबसे बड़ा शहर और उसकी राजधानी कौन सा शहर है? ऑप्शंस हैं A Port Louis, B Beau Vallon, C Baie Ste Anne या डी विक्टोरिया। सिक्स्थ क्वेश्चन है, who has been nominated as the CEO of proposed National Asset Reconstruction Company Limited? Options आपके सामने हैं A Dinesh Kumar Khara, B C S Sethi, C Ashwini Bhatia या D Padma Kumar M Madhavan Nair. With this सातवां प्रश्न है, which bank has launched an artificial intelligence chatbot named Eva?
in partnership with Common Services Centres अर्थात CSCs? यानी कि किस बैंक ने कॉमन सर्विसेज सेंटर्स के साथ साझेदारी में ईवा नामक एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं A SBI, B HDFC bank, C Axis bank या डी आईसीआईसीआई बैंक। आठवां प्रश्न है, when was the Table Tennis Federation of India established? अर्थात भारत में Table Tennis Federation of India TTFI की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शंस है ए 1923, बी 1924, सी 1925 या डी 1926। नाइन्थ क्वेश्चन है, when is the International Nurses Day observed? अर्थात अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस में कुछ दिनांक हैं जैसे कि ए नाइन्थ में, बी टेंथ में, सी इलेवेंथ में या डी ट्वेल्थ में। With this, the last and the tenth question for this lecture is, where are the headquarters of the International Chess Federation FIDE situated? अर्थात इंटरनेशनल चेस फेडरेशन FIDE के मुख्यालय कहां स्थित हैं? ऑप्शंस हैं A Lausanne, B Zurich, C Basel या डी जिनेवा। और अब इन सभी इंपॉर्टेंट daily current affairs और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ आज के इस सेशन को हम यहीं समाप्त करते हैं, इस आशा के साथ कि आपको इन सभी न्यूज इवेंट्स से बेहद लाभ प्राप्त होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए और आपको इससे लाभ मिले तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब आप अवश्य कीजिए। With this, thank you so much to all of you. Have a great day and stay safe.